lovelesh tiwari जो आरोपी है, जो बांदा से है, उसका साथ उसके कुछ दोस्तों ने दिया और अब उस पर भी कार्रवाई की जा रही है। ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं। एस I T की टीम ने Atiq Ashraf की हत्या के मुख्य आरोपी lovelesh tiwari के तीन दोस्तों को हिरासत में लिया है। उन्हें उत्तर प्रदेश के बांदा रेलवे स्टेशन से हिरासत में लिया गया। इसके साथ ही एस I T की टीम हमीरपुर और कासगंज भी पहुंची है और आरोप इन तीनों पर जो ये हिरासत में लिए गए उन पर यह है कि जो क्योंकि ये मीडिया के भेष में आए थे, पत्रकार बनकर आए थे, इसकी ट्रेनिंग ये तीनों ही लवलेश को दे रहे थे। तो ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं। बांदा से lovelesh tiwari जो एक आरोपी है Atiq Ashraf हत्याकांड में, उसके तीन दोस्तों को हिरासत में बांदा रेलवे स्टेशन से लिया गया है और एस I T की टीम हमीरपुर और कासगंज भी जा रही है क्योंकि बाकी जो दो आरोपी हैं वो हमीरपुर और कासगंज से हैं। एस I T की टीम हर एक एंगल से तफ्तीश कर रही है, आखिर हत्या क्यों की गई। हालांकि इनमें से एक आरोपी लवलेश ये कहता है कि, और सनी ये कहता है हमें बड़ा डॉन बनना है इसीलिए हमने ऐसा किया, हमें किसी ने कुछ नहीं कहा था लेकिन हम करना चाहते थे और कट्टर हिंदू हैं, कुछ ऐसी बातें भी उनकी ओर से जो है कही गई। दीपक बिष्ट हमारे साथ हमारे सहयोगी लाइव बने हुए हैं। दीपक, किस तरीके से इनको ट्रेनिंग दी गई, इसको लेकर इनके तीन दोस्त जो है हिरासत में लिए गए बांदा जेल से, बांदा रेलवे स्टेशन से, माफ कीजिएगा।
देखिए बिल्कुल देखिए मैं बताना चाहूँगा कि पुलिस ने उसी दिन से ये साफ क्लियर कर दिया था, क्योंकि जिस दिन एस I T को जांच सौंपी गई थी उसके बाद पुलिस उस नेटवर्क को खंगालने में जुटी हुई है जो इसके पीछे का मास्टरमाइंड है। और इसके लिए जो जो लोग इनके फ़ोन कॉल ट्रेस किए गए, उनके फ़ोन कॉल्स के जो कॉल डिटेल्स है उसको खंगाला गया और जो पिछले एक महीने में कुछ लोगों ने इनके पास फ़ोन कॉल्स किए थे उन नंबरों को ट्रेस के जरिए कुछ ऐसे लड़कों तक पुलिस पहुंची है जिनमें बांदा से पकड़े गए रेलवे स्टेशन से वो लड़के हैं। ये उनके साथ कब बातचीत में आए थे, क्योंकि lovelesh tiwari जो है उसका संपर्क कई अलग अलग लड़कों से था। जो जो लड़कों से उसने कॉल पर बात की है या उनके संपर्क में थे उन सभी से पूछताछ की जा रही है। और अभी ऐसे तीन नहीं बल्कि कई लोगों की टीम यहाँ पर पुलिस के हत्थे चढ़ेगी, क्योंकि पुलिस का कहना है कि किसी को भी नहीं बख्शा जाएगा और इस इन्वेस्टिगेशन में ऐसे कई किरदार सामने आने वाले हैं जिनसे पुलिस की पूछताछ होगी, क्योंकि सनी और वरुण का जो
दीपक, लेकिन जब इनसे पूछताछ हो रही है तो चीजें ये भी सामने निकल कर आई हैं, ये भी निकल कर आई कि ये कह रहे हैं कि हमने किसी के कहने पर नहीं किया, हमें तो बड़ा डॉन बनना है इसलिए हमने एक डॉन को मार दिया और अब हम इससे बड़ा डॉन बनना चाहते हैं।
देखिए atiq ahmed और Ashraf की जिस तरीके से हत्या की गई थी उसके बाद से और जो पुलिस को निकालना है, जो पुलिस को असली इन्वेस्टिगेशन तक पहुंचना है, उसे बताने में शायद ये लोग पुलिस को इस तरह से जो ध्यान भटकाना कहते हैं वो यहाँ पर किया जा रहा है। पुलिस का कहना है कि इस मामले में वो अलग अलग बयानबाजी कर रहे हैं और बयानों में विरोधाभास जब होता है तो इसका मतलब साफ है कि किसी को बचाने की कोशिश की जा रही है। तो हो सकता है इसके पीछे कोई।
Atiq और Ashraf को मारने वाले शूटरों के जितेंद्र गोगी गिरोह से हथियार मिलने की खबर। पुलिस पूछताछ में शूटर सनी बोला, चौदह अप्रैल को कोर्ट में ही मारने की थी प्लानिंग। उमेश पाल मर्डर मामले में फरार शाइस्ता और guddu muslim की तलाश तेज। कौशाम्बी के एक गांव में पुलिस ने ड्रोन कैमरे की मदद से चलाया सर्च ऑपरेशन। Ashraf की पत्नी की भी तलाश जारी।
दिल्ली में आज से ग्लोबल बौद्ध शिखर सम्मेलन की शुरुआत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे उद्घाटन। दो दिनों तक चलेगा यह सम्मेलन।